तो बस्तर में शिगोचा महापर्व की शताब्दियों पुरानी मान्यताओं एवं बस्तर के रियासत कालीन परंपराओं का निर्वहन करते हुए 22 जून को चंदन जतरा पूजा विधान के उपरांत भगवान श्री जगन्नाथ 15 दिवसीय अनसर काल में चले गए थे, जिसके बाद शनिवार को 360 घर आरण्यक ब्राह्मण समाज के ब्राह्मणों के द्वारा नेत्रोत्सव पूजा विधान संपन्न करवाया गया। इस दौरान बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं ने भगवान श्री जगन्नाथ के दर्शन का पुण्य लाभ प्राप्त किया। इसके साथ ही आज 7 जुलाई को शिंगोचा रथ यात्रा पूजा विधान में भगवान जगन्नाथ, माता सुभद्रा एवं बलभद्र स्वामी के विग्रहों को श्री जगन्नाथ मंदिर से रथारूढ़ के कर नगर भ्रमण करवाते हुए गुड़ीचा मंदिर सिरहासार भवन में सभी श्रद्धालुओं के दर्शनार्थ विराजित करवाया जाएगा। तो बस्तर में रियासत काल से ही रथ यात्रा का बड़ा महोत्सव रहा है। बस्तर में गोंचा महापर्व के दौरान धूमधाम से रथ यात्रा निकाली जाती है। गोंचा महापर्व हेतु चार चक्कों का बत्तीस फीट ऊंचा नया काष्ठ रथ तैयार किया जाता है। तो परंपराओं के अनुसार शिंगोचा महापर्व में नवनिर्मित नए रथ के साथ तीन रथों पर भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा देवी को रथारूढ़ कर शहर की परिक्रमा कराई जाएगी।